Hello friends, welcome to my channel kitchen Khurana with love Shuv. आज मैं बनाने जा रही हूँ छोलिए की चटनी। ये मैं हरे छोलिए की चटनी बनाने जा रही हूँ। इसको हम रोटी के साथ खा सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए हरा छोलिया, तो इसको मैंने ले लिया है। उसके बाद लहसुन की पाँच सात कलियाँ चाहिए, अदरक छोटा टुकड़ा, दो से तीन हरी मिर्ची और हरा धनिया। मैंने मिक्सर का छोटा जार ले लिया है। सबसे पहले इसमें ट्रांसफ़र करेंगे हरा छोलिया, उसके बाद जाएगा धनिया, हरी मिर्ची स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, लहसुन की पाँच सात कलियाँ, छोटा अदरक का टुकड़ा, आधा छोटा चम्मच जीरा जाएगा इसमें, थोड़ी सी लाल मिर्ची का पाउडर। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार। तो ये सारे हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट आ गए हैं। चटपटा बनाने के लिए इसमें हम चाट मसाला ऐड करेंगे या आमचूर पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। तो इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी ताकि ये स्मूथली हमारा पेस्ट बन जाए। तो चलिए झटपट से इसको ब्लेंड कर लेते हैं और इसका स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमारी अच्छी सी चटनी बनके तैयार हो चुकी है। खट्टेपन के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ नींबू का जूस। कर देते हैं अच्छे से मिक्स। तो ये हमारी छोले की चटनी बनके तैयार हो चुकी है। आप इसको रोटी के साथ खाइए, बड़ी स्वाद लगती है ये। तो अभी छोले का मौसम चल रहा है तो इसलिए मैंने कहा चलिए इसकी चटनी बना लेते हैं। तो इसको सर्विंग के लिए एक छोटे बाउल में निकाल लेते हैं हम। तो ये हमारी हरे छोले की चटनी बनके तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप भी ट्राई कीजिए, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। Thank you for watching my channel. तो एक नई रेसिपी के साथ मिलते हैं। Till then good bye, have a nice day.